सरिता शर्मा। ये देखिए, आज हम बनाएँगे टेबल मैट। ये देखिए, जिसे बनाना बहुत इजी है, बचे हुए कपड़े से आप इसे आसानी से बना सकते हैं। ये देखिए, ये इसका बैक साइड। चलिए टेबल मैट को हम बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने स्क्वायर पीस कट करने हैं। ये हमारे एट पीस हैं, जिसका साइज़ हमारा है सेवन इंच। सेवन इंच का स्क्वायर पीस हम ये ले लेंगे। एट पीस हमारे ये हैं, जिसमें मैंने सिंगल कलर लिया है। इसका साइज़ भी सेवन इंच स्क्वायर पीस है। अब इसे हम कट करेंगे। ये देखिए, टू पीस हम यहाँ से लेंगे, राइट पर राइट रखेंगे। इस कॉर्नर से इस कॉर्नर पर हम निशान लगा देंगे। इसकी कटिंग करेंगे। एक पीस इसमें से हम ये लेंगे, इसकी भी कटिंग करेंगे और पहले हम निशान लगाएँगे इस पर। ये देखिए, ये पीस, ये वाला कलर और ये दोनों कलर ये हम सेम रखेंगे ऐसे ही। इसमें ये कलर एक इसके साथ जाएगा और एक कलर इसके साथ में। ये देखिए, एक पीस में हमने ये दो कलर लगाए हैं, ये देखिए, और इसमें हमने ये दोनों कलर ऐसे लगाने हैं। इनको हम साइड में रख देते हैं। एक बार फिर देखिए किस तरीके से करना है। इसमें हमने टू पीस हम ये लेंगे, राइट पर राइट रखेंगे, ऐसे ही सेंटर का निशान लगाएँगे, इसे कट कर लेंगे। एक पीस इसमें से हम ये लेंगे, ऐसे ही इसमें से सेंटर का निशान लगाएँगे, इसे भी कट करेंगे। अब ये देखिए, इसमें से ये टू पीस हमारे, ये तो सेम ऐसे ही रहेंगे। ये टू पीस है हमारे, इसमें से एक पीस को हम ऐसे रखेंगे, दूसरे वाले पीस को ऐसे रखेंगे। आपने सभी को इसी तरीके से रेडी करना है कट कर कर। ये देखिए फ्रेंड्स, कटिंग कर कर इसे हमने रेडी कर लिया है। देखिए ये वाले पीस हमारे एट पीस थे, जिसमें हमने फोर पीस कट करने हैं, ये मैं आपको बताना भूल गई थी। तो फोर पीस आपने इसमें से कट करने हैं और फोर पीस आपने एज it is इसको रखना है, ये हम बाद में यूज़ करेंगे। अब आपने क्या करना है, इन सभी को जैसे हमने कटिंग की थी वैसे ही अपने सेट करना है। सेट यहाँ से आपने सिलाई लगानी है, एक पैर की सिलाई यहाँ लगानी है, ऐसे ही एक पैर की सिलाई यहाँ लगानी है। सभी पर एक एक पैर की सिलाई लगाकर इसे रेडी करना है, जो मैं आपको कर कर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, स्टिच कर कर इसे हमने कंप्लीट कर लिया। इस तरीके से आपने स्टिच करना है और ये वाली जो स्टिच है आपने एक ही साइड रखना है, या तो राइट साइड रखना है या फिर आपने लेफ्ट साइड रखना है। इस तरीके से आप इस पर आयरन कर लेंगे। आयरन करने के बाद अब ये देखिए आपने कैसे सेट करना है। कॉर्नर पर हमने ये देखिए इस तरीके का सिंगल पीस लगाना है। ऐसे ही हमने ये सिंगल और ये सिंगल और ये सिंगल। पहले आप अपना इस डिज़ाइन का गैप कर लेंगे और चारों साइड में आप इस तरीके से सिंगल पीस लगाएंगे। उसके बाद देखिए ये वाले पीस, जो हमारा ये वाला कलर है, फिरोजी वाला कलर, ये हमने इस तरीके से लगाना है। ये कॉर्नर बनना चाहिए, इस ये देखिए ट्रायंगल बनना चाहिए। ये देखिए यहाँ पर भी ट्रायंगल है, यहाँ ट्रायंगल, यहाँ ट्रायंगल और यहाँ पर भी ट्रायंगल। पहले आपने इस तरीके से ट्रायंगल लगाने हैं। उसके बाद आपने ये बीच वाले डिज़ाइनों को सेट करना है। सेट करने के लिए सेम कलर आपने इससे साथ मैच करना है, आपके कलर लग जाएंगे। अगर थोड़ा सा भी आपका इधर उधर होगा तो आपने इसको ऐसे घुमा देना है, तो आपका ये अपने आप ही सेट हो जाएगा। ये देखिए कलर से कलर मैच कर देना है, बस आपने बीच वाले कलर जो है वो मैच करना है। उसके बाद पहले साइड वाली सेटिंग करनी है, फिर बीच वाली सेटिंग करनी है। इस तरीके से आप अपनी सेटिंग कर लेंगे। सेटिंग करने के बाद अब देखिए इसको हम ऐसे रखेंगे और यहाँ पर पेन लगा देंगे। फिर ऐसे ही करेंगे, यहाँ पर रखेंगे इसको और यहाँ से पेन लगा देंगे। इसको भी ऐसे रखेंगे और यहाँ पर पेन लगा देंगे। ये देखिए ऐसे पेन लगाने के बाद सभी को ऐसे रखेंगे। और ये देखिए साइड का ये हमारा पीस ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर हमने ये स्टिच करा था, यहाँ पर एक्स्ट्रा है। इस पीस को हम बाद में भी कट कर सकते हैं या फिर आप इसे पहले ही इस तरीके से ऐसे रखेंगे और यहाँ से आप इसे कट कर सकते हैं। तो जैसा चाहें आप उसको बाद में भी कट कर सकते हैं और बाद में पहले भी इसको कट कर सकते हैं। सभी को पिन लगाकर एक लाइन हम बनाएंगे, फिर दूसरी, फिर तीसरी और फिर चौथी। इन सभी को ऐसे स्टिच कर कर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इन सभी को हमने स्टिच कर लिया है। ये देखिए कॉर्नर वाला पीस हमारा एक्स्ट्रा पीस थे, इनको हमने ऐसे करना है। ये देखिए सिलने के बाद आप इसे ऐसे भी कट कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे करेंगे, ये अब हमारा एक्स्ट्रा पीस है, इसको यहाँ पर हम कट कर देंगे।
ऐसा ही हम उसमें भी कर देंगे, इसको ऐसे रखेंगे और ये देखिए। अब इसमें जो भी आपको इसमें एक्स्ट्रा लगे उसको आपने यहाँ से कट कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, कटिंग करने के बाद अब आप इसे ऐसे जॉइंट करेंगे, ये देखिए ऐसे, और इसको ऐसे रखेंगे। ऐसे ही जैसे हमने पहले पिन लगाई थी सेम ऐसे ही हमने यहाँ पर पिन लगा देनी है। ये देखिए थोड़े थोड़े गैप में पिन लगा दीजिए। फिर ऐसे ही इस वाले पीस के साथ ऐसे रखेंगे इसको और यहाँ पर पिन लगा देंगे। और सिलते समय आपने सभी जॉइंट को एक साथ ही रखना है। जैसे ये देखिए, ये वाला कलर हमारा इसके साथ में ऐसे जॉइंट होना चाहिए, ये वाली स्टिच और ये वाली स्टिच दोनों साथ होनी चाहिए। ऐसे ही ये वाली स्टिच और ये वाली स्टिच साथ होनी चाहिए, तब हम सिलेंगे। तो इसी तरीके से आपने इसको सिलना है और सिलने के बाद इसे यहाँ से कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, सेंटर का डिज़ाइन बनकर हमारा कंप्लीट हो गया है। ये देखिए साइड में हमने स्क्वायर पीस लगाए थे। आप इस स्क्वायर पीस को ऐसे भी रख सकते हैं और इसको ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद आप इसे कटिंग करेंगे। आप ऐसे भी कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे आप इसको यहाँ से ऐसा डिज़ाइन बना सकते हैं। इंसर्ट करने के लिए आटा चावल की बोरी या फॉर्म आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर चावल की बोरी का यूज़ कर रही हूँ। लाइनिंग लेंगे, सबसे पहले हम लाइनिंग को रखेंगे, फिर हम जो भी आपने इंसर्ट करना वो रखेंगे, फिर अपने डिज़ाइन को रखेंगे। चारों साइड पिन लगाएँगे, एक एक पिन हम बीच में लगा देंगे सेट करने के लिए। फिर देखिए वन, टू और थ्री ये लाइनें हमारी स्टिच की हैं, इन पर आप सीधी सिलाई लगाएँगे, ऐसे ही यहाँ पर लगाएँगे। फिर उसके बाद आपने वन, टू और थ्री फिर आपने ऐसी सिलाई लगानी है। सिलाई लगाकर इसे हम कंप्लीट करेंगे और इसे हम सेट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सेंटर से स्टिच कर कर इसे हमने फिक्स कर लिया है। ये देखिए बैक साइड से आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब हम साइड में बॉर्डर लगाएँगे। बॉर्डर लगाने के लिए आप स्ट्रिप कट करेंगे, सिलाई लगाएँगे, इसको फोल्ड करेंगे और ऐसे फोल्ड कर कर ऐसे आप ऐसे भी बॉर्डर बना सकते हैं। और देखिए ऐसे रखेंगे और आप फ्रिल बनाकर भी ये देखिए ऐसे प्लीट डालेंगे, आप इस तरीके से भी बॉर्डर बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने ये ब्लाउज़ पीस का यूज़ किया, आप दुपट्टे का भी यूज़ इसमें कर सकते हैं। साइज़ छोटा बड़ा आप ले सकते हैं। इसका साइज़ मैंने लिया फोर इंच। इसको मैं ऐसे ही डबल करूँगी और चारों साइड से फ्रिल बनाकर इसे मैं रेडी करूँगी।
ये देखिए फ्रेंड्स, टेबल मैट बनकर हमारा रेडी हो गया। आप ऐसे टेबल मैट भी बना सकते हैं, डोर मैट भी आप ऐसे बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ईजी है और ये देखिए देखने में कितना सुंदर दिखाई दे रहा है, ये देखिए। और फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।